हेलो दोस्तों उत्राखंड की पार्ट शाला में आप सभी का श्वागत है तो देखिए दोस्तों एक स्रीज हमने आपर शुरू की थी जिसके अंतरकत हम देख ले थे उत्राखंड विशह से सम्मंदित महत्वपूर्ण प्रस्णों को जो की important हो जाते हैं उत्राखंड की सभी परद्योगी परिक्षाओं के लिए अंदिम revision के तोर पर इन प्रस्णों को हम देख सकते हैं इसलिए हमने इस स्रीज शुरू किया है देख चलिए दोस्तों शुरू करता है इसका तीसरा पार्ट उत्राखंड के महत्वपूर्ण प्रस्ण देखिए यहाँ पर जो पहला प्रस्ण है वो है कि कभी मतिराम जो थे लेखक उन्होंने किस परमार की तुलना सिवाजी से की तो जो मतिराम है उन्होंने अपने गरंथों में जो सिवाजी से तुलना की थी तो प्रमार सासक फतेशा की तुलना उन्होंने शिवाजी से की थी अगला प्रश्ण सुमित्रा नंदन पंत ने 1929 में किस पत्रिका का संपादन किया देखिए सुमिता नदन पंत ने जो 1928 में जो पत्रिका अपनी निकाली थी जिसका संपादन किया था तो उसका नाम किया था तो इसका जो आंसर या पर है वो है रुपाब तो इससे बहुत सारे फैक्ट किलियार हो जाएंगे कि कब किया, तो 1931 में किस ने किया, सुमिठल लंदन पंत ने पत्रिया का नाम किया था तो रुपाब अगला प्रश्न गुरुना माता मंदिर कहां पर इस्तित है तो जो गुरुना या गुरुना माता मंदिर है वो इस्तित है पिथोरागड में इस मंदिर का जो अन्य नाम है वो है पाशान देवी मंदिर पाशान देवी मंदिर के नाम से भी इस देवाले को जाना जाता है गु इतनी बोलियाँ उन्ही इसके अंतरक्रवान ने छोंस रचना है वो है हेम्वति नंदन बहुगुना जी की जो कि एक प्रसिद्ध नेता रहे गड़वाल छेतर से या उत्राखंड की हम माने को ये उत्रप्रदेश के मुख्या मंतरी भी रहे अगला प्रशन द्वाराहाट का बद्रिनात मंदिर का निर्माता कौन था तो देखिया जो द्वाराहाट मंदिर समू में बद्रिनात मंदिर का निर्माता कौन थे तो कत्योरी सासक सुधाल देव इस मंदिर के निर्माता थे अगला प्रशन टाइगर टेंपल किसकी रचना है टाइगर टें या किस सहर में या किस जिले में इस्तित था ये किला बाउल की गड़ तो देखिए पितोरागड में इस्तित ये किला था और गुर्खों ने इस किले का निर्माण यहां पर किया था बाउल की गड़ अगला प्रश्न चौपकिया मिलेगी हम बात करें तो जो चौपकिया मिला वो लगता है पितोरागड जनपद में अगला प्रश्न रसकिन बॉंड का पहला उपन्यास कौन सा था तो देखिए दरूम ओफ दरूफ या रूम ओफ दरूफ ये इनका पहला उपन्यास था रसकिन बॉंड का मात्र सत्रा वर्स की मुरमेनों ने लिखा था रसकिन बॉंड क कहाँ पर इस्थित है तो ब्रामी ताल के करें हम बात करें तो उतरकासी जिले में इस्थित है ब्रामी ताल बात करें अगर हम विश्वनात जो हमारा देवालाई है तो वो है उतरकासी में अगला प्रशन वैली आपदून किसकी पुस्तक है तो जो वैली आपदून पुस्तक है उसके रचियता है अगला प्रशन व्रिक्षन को विलाप किसकी रचना है व्रिक्षन को विलाप ये रचना है गौरदा के नाम से इनकी रचना है इन्होंने कुमावनी में जो जंगलों का लगातार हरास हुआ अगला जो के द्वारा कटान किया गया जो मतलब जंगलात कानून के दरा जनता पर जो परिशानिया आई उसी के परिफेक्ष में इस किताब को लिखाता इस के विता को लिखाता विलिक्षन को विलाप अगला प्रशन हिमालय दिवस किसकी पुस्तक है तो देखिए एक समाज सेवी विक्ती है उतराखंड के अनिल जोसी इनकी पुस्तक है हिमालय दिवस अगला प्रशन बौराणी मिला कहा लगता है तो बौराणी मिले की बात करें तो पिथोरागड़ जिल्ले में लगता है बौराणी मिला अगला प्रस्ट है टिरी रियासत में मामला और विसाई क्या था तो जो टिरी रियासत की बात करें तो मामला और विसाई थे यहां के मुख्या भूमिकर अन्य प्रस्ट तिमूरिया मिला कहा लगता है तो देखिए तिमुडिया मेले की हम बात करें तो जोशिमट में लगता है तिमुडिया मेला तिमुडिया यहाँ पर एक लोग देवता है या इना एक अशुर का रूपी माना जाता है और बद्रीनाथ जब बद्रीनाथ से जोशिमाट नर्सिंग मंदिर के लिए आते हैं हर छे मेने में सितकाल के लिए तो उनके आने से कुछ दिन पूर्व इस देवता के जागर यहाँ पर लगाये जाते हैं इसे संतुष्ट किया जाता है ताकि कोई भी विद्र उत्पन नहों बद्रीनाथ के जोशिमाट आने में अगला प्रशन जूला देवी मंदिर कहाँ पर इस्तित है तो जूला देवी मंदिर के हम बात करें तो रानी खेत में इस्तित है जूला देवी मंदिर अगला प्रशन चुलेरा सीम गुफा कहां पर इस्तित है तो चुलेरा सीम गुफा की बात करें तो अलमोडा में इस्तित है अलमोडा में भी चवकठिया छेत्र में इस्तित है ये गुफा चुलेरा सीम गुफा अगला प्रशन शुकरो देवी मंदिर कहां पर इस्तित है तो शुक्रो देवी मंदिर की बात करें तो पॉडी गड़वाल के कोर्दवार में इस्तित है सुक्रो देवी मंदिर अगला है ननिताल जनपत की स्थापना कब हुई तो ननिताल जनपत की स्थापना की बात करें मौड मेरे का संबंद किस नदी से है तो देखिए मचलियों को पकड़ने का एक मिला है मौड मिला जौनपुर छेतर का ये परसिद्ध मेरा है और इसमें जो नदी जिस नदी में मचलियां पकड़ी जाती है उसका नाम है अलगाड अगला प्रशन कुचिया देव उड्यार काँ पर इस्तित है तो देखिए कुचिया देव उड्यार की बात करें तो पिथोरागड जिले में इस्तित है कुचिया देव उड्यार अगला प्रशन देव दावनी भुग्याल किस जिले में इस्तित है तो देव दावनी भुग्याल के अगर हम यहाँ पर बात करें तो उतर कासी जिले में इसती थे देव दावनी भुग्याल अन्य प्रश्ण है मेदाकर शर्मा किसके राजकवी थे तो देखिए मेदाकर शर्मा की बात करें पर्दीप शा की राज कभी थे मेदाकर शर्मा, इनकी परिसित पुस्तक रही रामयन पर्दीप जो पर्दीप साबर इनके दूरा लिखी गई तो इसी के रचियता है मेदाकर शर्मा अगला प्रश्ण देवी पुस्ती माता मंदिर कहाँ पर इस्तित है तो देखिए जागिस्वर धाम जो कि उतराखंड का सबसे बड़ा मंदिर समू है 124 मंदिरों का समू है वहाँ पर इस्तित है पुस्ती माता का मंदिर अगला प्रश्ण लवराज धर्मशक्तु को पदमश लड़ चुके हैं हमारे मांट एवरिस्ट पर अगला प्रश्ण नेनिताल में रोपवे का निर्मान कब हुआ था तो नेनिताल में रोपवे का निर्मान की कर हम बात करें तो 1985 में हुआ था नेनिताल में रोपवे का निर्मान अगला प्रश्ण बजहर किस जनजाति का त्योह अगला प्रश्ण है देखिए 21 अप्रेल को यह मेला लगता है वीर गबर सिंग मेला हमारे जो सहीद रहे विक्टोरिया क्रोस जो है गबर सिंग जो तिया परताम विशविद में तो उनी के संबान में लगता है 21 अप्रेल को चमबा टेरी गड़वाल में अगला प्रश्ण जनक ताल कहां पर इस्तित है तो जनक ताल जो इस्तित है वो तरकासी में इस्तित है और जहां पर जाल जिंजाती का निवास अस्तान है उसी के समीब ये इस्तित है जनक ताल अगला प्रश्ण अगला प्रश्न अगला प्रश्न अजवेडो नाम ख्यात्री किस प्रबार के समय कड़वाल आया तो देखे औजवेडो की बात करें तो महिपती शा के समय ये गड़वाल आया था और इसने सति प्रता का अपने अपनी रचना में किया है अगला प्रश्न ननिताल में Hillside Safety Committee की स्थापना कब हुई देखे 1867 में ननिताल में Hillside Safety Committee की स्थापना हुई थी अन्य प्रश्ण है जेलंग परवत कहाँ पर इस्तित है तो जेलंग परवत के हम बात करें तो उतरकासी जनपद में इस्तित है पहले कभी ये प्रश्न पूचा जा चुका है अगला प्रश्न रिशी गंगा घाटी कहां पर इस्तित है तो रिशी गंगा की घाटी के हम बात करें तो चमोली में इस्तित है रिशी गंगा घाटी रिशी गंगा जो की सायक नदी है पस्विमी धोली गंगा की तो यहीं है चम क्लावड इंड नामकस्तान कहां पर इस्तित है क्लावड इंड नामकस्तान जो इस्तित है यह मसूरी में अन्य प्रशन है उत्राखंड कितना सच कितना चल किसकी रचना है या वैसायक नदी हो गया है लेकिन किसकी रचना है उत्राखंड कितना सच कितना चल तो देखिए जो लंगडी कि रण किसकी रचन है तु लंगडी कि अराम बात करें तो परसिद रचना है लंगडी के रचनर ये है लिजारदर जंगूडी जिकी जो की चुफल्यागाट किसकी सायक नदी है तो चुफल्यागाट की बात करें तो नंदागनी की सायक नदी है नंदागनी वो नदी है जो की अलग नदा की सायक नदी है और नंद प्र्यागवे अलग नंदा में मिल जाती है अगरा प्रश्ण टॉंस तदा पबर नदी का संगम कहा परिस्तित है तो पाबर या पबर जो ये नदी है इसका टॉंस में संगम हो जाता है त्यूनी में अगरा प्रशन हिमालय पुरादत्वयों निर्वंसिया संग्रालय कहां परिस्तित है तो हिमालय पुरादत्वयों निर्वंसिया जो संग्रालय है वो है शिनगर गडवाल में रण बहादूर चंद्रिका किसकी रचना है तो रण बहादूर चंद्रिका की बात करें तो मौला राम की रचना है रण बहादूर चंद्रिका ये लिखी थी मौला राम ने जो हमारे गोरखा सुबेदार थे रण बहादूर सिंग थापा उन पर लिखी गई थी रण वो दो पहुत